दमोजले के हटा थाना अंतरकत आने वाले ग्राम कुवा खिडा से एक महिला को दमोजला स्पताल में भरती कराये गया है महिला को जहर सेवन के बाद जिला स्पताल में लाज के लिए भरती कराये गया है जहां महिला के परिजनों का आरोप है कि उनके ससराल पक्ष के द्वारा जमीनी विबात को ले करके उनकी बहन को जबरन कीटना सक्का शेवन कराये गया है क्या है मामला क्या कुछ आरोप लगाया भाईयों ने आपको सुनाते हैं अरोपको सुनाते हैं क्या है अरोपको सुनाते हैं झाल अरोपको सुनाते हैं हटा के पास कुगाख़ा वाजी में हुई है और उनके जीट का नाम केसाअ परसाद मिसरा और जिठोत का नाम असोक मिसरा और जिठाणी का जिठाणी ओनके दोनों लड़के इनने मिलके उनको पकड़ा उनको दवाज पिला दी है और सीरिया से हमाई बेहन और कम जब दो तीन बार रिपोर्ट दर्ज की तो पुलिस ने आद तक कोई एक्षन नी लिया है अगर हमारी बेहन मर जाती है तो इसके जम्मेदार केसाओ मिसरा असोक मिसरा और असोक मिसरा की मम्मी और नंद प्रभा जे रहेंगे उनके जम्मेदार और हम आपसे एए ही कहना चाहते हैं कि भाई या उस पे एक्षन ले पुलिस जी मैं कठोर से कठोर का रवाई हूँ हमारी बेहन की साधी कुगा खेड़ा बाजी में हुए हटा के पास में तो उनकी जठानी जेट और उनके जठोत ने हांत पकड़के दबा पिला दी तो वो सीरियास हैं यहीं पर भरती हैं और दो तीन बार रेपोर्ट भी कर चुके हैं तो हटा की पुलिस ने कोई कार रव हुआ ने की है आज यह सी स्तिती बनी है का हमाई बेहन जिंदगी और मौत के बीच गुजर रही हैं हम तो जो इचाहत हैं का भाई यह उन पर कटूर का रवाई हो है हम बक्स वहां कि सुन पराके हैं है कुगा खेड़ा बाजी में है आज एकी चाहुदा तारी किस वास के करते हैं उसको प्रतारज़त करते हैं बहुत हम लोग बहुत परेशान हैं उनसे हम कई बार वहां गये हैं तो गाली गलोच करते हैं जान से मारवे की धमकी देते हैं केसाव मसरा वासूक मसरा जमीनी संबंदी पर बाद है तो वह पूरा लाएं अब इनके पास कुछ नहीं जमीने दाएं यह 25 एकर जमीन हैं तो हमारी बेहन को दो एकर दाएं और वे पूरी लाएं तो जमीनी संबंदी विबाद है अब वे तो घर मकान सब लाएं भज्या